पूरे देश में नहीं हुआ है और तो और ये भी कहते नहीं थकते कि गुजरात में यूपी और बिहार की लोगों को भी रोजगार दिया जाता है लेकिन बिहार में गुजरात में रहने वालों का क्या हाल है इस पर नितिश कुमार शायद नहीं सोचते हैं तब ही तो तीन सो परिवार दो जून की रोटिक तक के लिए मोहतास दिखाई दे रहे हैं इसी पर है हमारा ये खास कारिकरम पटना में गुजराती तो चलिए कारिकरम की करते हैं शुरूआत तो बिहार में विकास की चकाचान से दूर गुजरातियों का एक ऐसा समाज रहता है जहां दो जून की रोटी के लिए गली-गली में आवास लगानी पड़ती है हम बात कर रहे हैं पटना में बसे करीब 200 गुजराती परिवारों की देखिए ये खास रिपोर्ट राम सुन्दर भाई गुजराती की तरह ही पटना के कमला नहरू मोहले के पास बसे तकरीबन 200 गुजराती परिवार की दिन की शुरुआत ऐसे ही होती है मुफलिसी के अंधेरे में जीने वाले इस समाज की पैचान यू तो पुरे देश में अमीरी की तौर पर होती है लेकिन यहां का सच दूसरा है फटी हाली में जीने को मजबूर लोग फटे खपड़े के बदले कुछ नए कपड़े देते हैं और कहते हैं कि हम व्यापार कर रहे हैं पतना में मैं बिजनिस करता हूं कपड़े का और गुजरास से माल आते हैं और यहां आकार फेरी करतें गली गली ओंमें गुजारा अपने बच्चों का और अपने परिवार का गुजारा करते हैं यहाँ पर इनको साफ तोर पर कुछ पता नहीं कि गुजरात से इनके पूरवज, कब और क्यों बिहार आए पूछने पर कोई कहता है कि वहां अकाल पड़ा था लिहाजा बिहार में रोजी रोटी की तलाश में आ गए और आये तो यहीं बस गए गरीबी में भी अपनी संस्क्रत को बचाय हुए है नवरात्र का गरबा हो या फिर कृष्टाष्टमी का त्योहार यहां गुजरात जाग उठता है पिछले 50 साल से ये लोग यहां पर रह रहे हैं चुनाओ की चर्चा करने पर नरेंद्र मोधी के नाम के साथ खुश होते हैं लेकिन दर्द पुराना है पूरी करें नितिश आया है पट्ना में लेकिन थोड़ा बहुत सुधार हुआ है यह तो हम समझ रहे हैं लोग तंत्र में आदमी की कीमत नहीं होती गिंती मायने रखती है शाहत यही वज़े है कि विकास की रोशनी इनके घरों की कमजोर दिवारों को भेद नहीं पाई पचास साल बाद भी जिंदगी इन पतली गलियों में चौड़ी होती जा रही है पचीस की संक्या में इनके पूर्वा जाये थी आज हजार के आसपास हैं लेकिन जीने के लिए वही पुरानी आवाज आज भी तोहरा ही जा रही है सहयोगी इंदराज के साथ धीरेंद्र साधना न्यूज पटना तो पटना में तकरीबन हजारों की संख्या में फटे हाल में गुज़ाती रह रहे हैं यहां आजादी के इतने साल बीच जाने के बाद भी विकास के बाद बेमानी से लगती है यह लोग इन तंग गलियों में जीने के लिए मजबूर हैं और इसी का जायजा लिया हमारे संबादाता धीरेंद्र ने आजकल पूरे देश में गुजरात के विकास मौडल की चर्चा हो रही है और चर्चा क्या हो रही है यकीन मानिए इसी नाम पर राजनीती हो रही है हम पटना में आपको लेकर आए हैं एक ऐसे समाज के बीच में एक ऐसे मुहले में जिसका नाम है गुजराती समाज और गुजराती मुहला और विकास की तस्वीर क्या है मैं जरा खुद कैमरे से हट जाओं तो फिर कैमरे के आख से देखें कि यहाँ पर विकास की तस्वीर है क्या यह पटना का गुजराती समाज मुहला है इन लोगों का ऐसा कहना है कि यहाँ पर तक्रीवन पिछले 50-60 साल से यह लोग रह रहे हैं और 60 साल के बाद भी इनकी जीवन की माली हालत क्या है चाहे तो इनके घरों के तस्वीर से समझ यह नहीं तो सरकार ने यहाँ पर विकास के लिए क्या कुछ किया वह इस जरह हैंड पंप के हैंड और पंप को अंदाजा दिलिए इसको चलता हुआ देखकर समझ लिजिए य यहाँ इसको कह सकते हैं इनके खुद का तक्दीर का खेल लेकिन समझ है तो धर्म है और धर्म है तो आस्था है यह जो मंदिर आप देख रहे हैं यहाँ पर राम संदर भाई गुजिराती का कहना है कि इस मंदिर की नीव उनके नाना ने रखी थी और मंदिर के पीछे जो आपको दिखाई दे रहा है इस पैर को भी इनके नाना नहीं लगाया था पीर लगाया इस बात को इस लाइन से समझाए सकता है कि अगर पैर लगाने की कलपना की गई तो जिन्दगी जीने की कलपना की गई और जिन्दगी किस तरीके से जी जा रही है जरा आप इन गलियों सक्री गलियों में देखे कि कैसा ये मुहला बसा है और कितने विकास की रौसनी यहाँ पर पहुंची है ये गुजरातियों का मुहला पटना वाड नमबर 28 आज ये मु स्ट्री अस्तर पर गुजरात के मॉडल पर चर्चा हो रही है गुजरात के मॉडल पर वोट मंगा जा रहा है कोई कहता है कि गुजरात का मॉडल ही देख को विकास के रास्ते पर आगे ले जाएगा और कोई कहता है कि गुजरात का मॉडल जनार चलेगा नहीं चलेगा तो किस तरीके से जिंदगी चलती है ये बहुत कुछ कहने की जरूत में जो भी तस्वीर हमने आपको दिखाई है उन तस्वीरों से असफ़स्ट होता है कि आखिर बिहार में गुजराती आकर बसे और बसने के बाद जिंदगी जीनी शुरू की तो जिंदगी की इस्थिती दिख बिहार में गुजरात के लोगों की इस्थिती को देखेंगे तो ये इस्थिती बिल्कुल उलट है और इसी का जाज़ा लेने के लिए पहुंचे थे हमारे सहयोगी धिरेंदर उन्हों ने दिखाया कि किस तरह से तस्वीरे दिखाए कि जो एक हैंड पंप लगा हुआ है पूरे इलाके में वो भी चलता नहीं है गर्मी के दिन है पानी है नहीं तो लोग कैसे अपने अपनी जो प्यास है उसको बुझाएंगे अगर आपको कहा जाए कि बिहार के पटना में गुजरातियों का एक ऐसा समाज रहता है जहांके लोग बत्तर हाल में जीने के लिए मजबूर है शेहर के बीचों बीच बसा ये इलाका विकास की रोशनी से कोसो दूर है शायब आ 500 मीटर की दूरी पर है इन कलियों में गुजरात पस्ता है काम फेरी करना पुराना कपड़ा खरीद नया बेचना नया पुराना के बीच इनकी जिंदगी को इनके इन घरों के कमजोर दिवारों के साथ जोड़ कर समझा जा सकता है इनके जीने की शैली फटे हाली को समझने के लिए हम इनके घर के अंदर पहुंचे कौरी बेन पहले गुजराती में बोलती है फिर हिंदी में लेकिन जब बोलती है तो गरीबी साप सुनाई देती है पैसा कम होने के बावजूद जीने का सलीका आता है तिनका तिनका जोड़के छोटा सा आशियाना बनाया कुछ सामान भी भर लाए हैं जब साधना न्यूस की टीम इनके हालात को समझने इनके घर पहुँची तो स्वागत में पुरुश महिला सब शामिल हो गए हम घर से बाहर निकले एक मंदिर है सामने चबूतरा यहीं लोगों का मजमा लगा रहता है सुनीता बेन अपनी सास के सामने परदा किये रहती है हमने भी इस परदा नशी से कुछ सवाल किये अब हमने इस समाज के सामाजिक ताने बाले को समझना चाहा आखिर गुजरात से इनका रिष्टा अब भी जिन्दा है या खत्म हो गया और शादी ये लोग शादी किन के बीच करते हैं जवाब सुनीता बेन की सास देती है हाँ गुजरात चाहते हैं वहाँ अपनी सादी सुदा करते हैं बाल बचा का कुल मिला कर इनकी जिन्दगी में जाकने पर गरीबी, मुफलिसी और लाचारी जलगती है एक हजार की संख्या में रहने वाले इन लोगों के बीच किसी ने अब तक मैट्रिक तक की पढ़ाई भी नहीं की शायद पेट की आगने मैट्रिक के एक्जाम लेने के पहले ही कोहराम मचा दिया फिर भी शिक्षा की भूग जलगती है अब चुनाव सिर्पर हैं दावो और बादो की पोटली लेकर नेता घूम रहे हैं कोई इनकी सुध लेगा क्या धिरेंदर सादना नियूज पतना तो बिहार में शुशाशन की बात, बिहार में विकास की बात ये करते ठकते नहीं हैं मुख्यमंतरी नितीश कुमार सहयों की धिरेंदर हैं हमारे साथ ज्यादव जानकारी की साथ धिरेंदर आप गलियों में पहुँचे किस तरह से तंग गलियों में यहाँ पर रह रहे हैं जो गुज़ात के लोग हैं पिछले 50 साल से आप से जानना चाहेंगे सिर्फ गुज़ात के लोगों की ही यह दूरदशा है क्या मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने इस जगा का विकास नहीं किया क्या कारण बाना चाहता है देखिए शायद इसमें महत्रपोन कारण यह है कि इनकी संख्या इतनी कम है पटना में कि यह किसे भी अस्तर पर राजनीती और प्रशासन को प्रभावित करनी की इस्थिपी में नहीं है लोग के तंत्र में क्या बहुत मायने रखता है इनका वोट इतना भारी नहीं है कि किसी के तराजों के पलड़े को प्रभावित करने लाजर ये कीना रेस पड़े हुए है तकरीवन पिछले साथ साल पचाथ साल से ये लोग वहाँ पर रह रहे हैं और यकीन मानिये जब मैं वहाँ पर पहुँचा और एक रूम में जब इन लोगों की पूरी फैमली को मैं देखा तो दंग रह गया कि पटना के उस इलाके में जहां सर्माज 500 मीटर की दूरी पर बीजेपी जनता दल युनाइटेट राश्किये जनता दल जैसे पार्टियों का कार्याले हैं ये वो पार्टियां हैं जो बिहार के में राजमीती करती हैं बिहार के सत्ता पर काविज होने का दावा करती हैं उनके कार्याले समाज 500 मिटर की दूरी पर अगर जिंदगी इस तरीके से रेंग रही है तो यकीन मानिए इन लोगों को अभी तक लोकतंत पर विश्वास है ये एक बहुत बड़ी बात है अन्य था विश्वास टूप जाना चाहिए था जो इनकी स्खिती है इनके पूरे वह उस व्यक्ति के लिए कर रहे हैं जो समाज के पीछले पायदान पर खड़ा है जो सबसे पीछे खड़ा है अगर उसके लिए आप कोशिव कर रहे हैं जनाल तो पटना में आपके कार्याले के महाज 500 मिटर की दूरी पर ये पिछला समाज आपके नजर में क्यों नहीं आता ह ये एक बहुत बड़ा प्रस्मिशन है बिहार के सासन पर, बिहार के राज़िती पर और बिहार के उन रहनुमाओं पर जो एक एक वोड के लिए किलो मीटर का फासला टै करते हैंरा है शैद ये सौच कर कि इस एक वोड के जरिए एक समाज का बहुत बार वोट हमें मिल कि एक वोट के लिए यहां जाएने से कोई फायदा नहीं चुकि इनके इतनी इतनी सब्सक्राइब करें तस्वीरें यहां पर साफ हैं जिस तरह से आप पहुंचे हुए थे किस तरह से तंग गलियों में रहने के लिए मजबूर हैं गुजरात के यह 200 लोग आपने दिखाया चापकल जो लगा हुआ है हैंड पंप है इलाके के 200 लोग उस पर ही निरभर हैं लेकिन उसमें भी पानी नहीं आता बिल्कुल पानी नहीं आता है वहां पर पानी लेकर हो या सुबार पानी की जरूरत हो या दोपार में पानी की जरूरत हो पानी की कई ताइम जरूरत होती है और ये तमाम जरूरतों के लिए ये लोग नीजी तरीके पर अस्रित हैं इस इलाकी के बाहर का जो इलाका है जश्ट इस बाउंडरी के बाहर का जो इलाका है वहाँ पर आप खड़ा नहीं हो सकती है रेशुम वहाँ पर गंदगी इतनी है इन लोगों के पास रासन कार्ड है, मैंने बात किया, पूछा किसा आप लोगों के पास रासन कार्ड या लाल कार्ड है की नहीं है चुकि आज सरकारी फाइल में गरीबी को कार्ड के साहर समझाव जाना जाता है इन लोगों के पास रातन कार्ड काती है कि कभी-कभी टेल मिल जाता है लेकिन सिर्फ टेल मिल जाने से किसी के घर में चूला जल जाय यह संबव हो सकता है लेकिन उस सुले पर खाना पक जाय इसकी गारंटी नहीं हो सकती है दिरेंदर अगर गुज्रात की बात की जाये तो गुज्रात के लिए कहा भी जाता है कि गुज्रात में हर कोई अमीर है, हर कोई व्यापारी यहाँ पर है, लेकिन जो लोग गुज्रात के बिहार में रह रहे हैं, उनकी तस्वीर भी आप मनने हमें दिखाई है, जो तस्वीर ज़्ति सवाल ये है कि दो जी उनकी रोटी की संघर्ष में ही इनकी इतनी इनरजी खत्म हो जाती है कि ये अपने बच्छा को पढ़ाने के प्रफी सोची नहीं पाते हैं। बच्चा जैसे ही जवान होता है वो भी दो जून के रोटी की ही साथ जाता है पेट की आज इनके सामने इतनी बड़ी है कि सिच्छा के भूखे छोटी महसूस होती है यही वज़ा है कि यह लोग पढ़ने से कतराते हैं, स्कूल तक नहीं जाते बच्चे स्कूल जाना शुरू की हैं, लेकिन यह दावे के साथ कहना अभी मुस्किल है कि यह लोग मैट्रिक पास करेंगे या नहीं करेंगे यह हकीकत है बिहार में तकरीवन 200 की संख्याब रहने वाले गुजराती परिवार का चले बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए धिरेंदरे तो तस्वीरे हमने आपको दिखाई कि कि इस तरह से बिहार में जो गुजरात के लोग हैं वो रह रहे हैं और किस तरह से अपना जो जीवन यापन है वो कर रहे हैं तंग गलियों में ना बिजली है ना पानी कैसे जी रहे हैं ये दो सुलोग फिलाल यहाँ पर रुकने एक छोटी से ब्रेक के लिए जल लौते हैं